खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए K9MEDIA. सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
यह है बरोदा विधानसभा क्षेत्र का गांव RUKHI. जो तस्वीर आपको दिखाई दे रही है ये किसी नदी नाले या रजवाहे की नहीं है, ये एक आम रास्ता है और इसी आम रास्ते के चलते अब RUKHI गांव के ग्रामीणों ने जो भी इस समस्या से ग्रस्त है चुनाव के बहिष्कार का ऐलान किया है। ग्रामीणों का मानना है कि समस्या का समाधान अगर नहीं होता तो वो आने वाले बरोदा के उपचुनाव में चुनाव का बहिष्कार करेंगे और नेताओं को भी इसकी फटकार लगाएंगे। RUKHI से कानी तक जाने वाले इस रास्ते के लिए पिछले 10 साल से ग्रामीण चक्कर काट रहे हैं।
मेरा नाम जोगिंदर है जी, मेरा गांव RUKHI है और मेरा ये मकान है कानी वाले रास्ते पे और ये कानी वाला रास्ता है जिसकी यह समस्या है। और यह समस्या आज से नहीं है, काफ़ी टाइम से समस्या है इसकी। काफ़ी बार हम प्रशासन को सूचित कर चुके हैं, सन 2014 से लगातार लग रहे हैं। CM साहब को भी लिख चुके हैं, डीसी साहब को भी लिख चुके हैं, गृह मंत्री को भी लिख चुके हैं और अपना बीडीओ साहब को भी लिख चुके हैं। इसके ऊपर थोड़ा मसला था, अ, SARPANCH ने थोड़ा कोशिश करके इसको बनवाने की कोशिश करी थी कि भाई इसको बनवा देते हैं और पिछली साइड से काम भी चालू कर दिया था उसने। इसके ऊपर थोड़ा पैमाइश का लफड़ा था, उनके कहने से इस पर पैमाइश हुई, पैमाइश में ये ज़मीन निकल गई इस साइड में। एक बात क्लियर होगी, ये खुद सरकारी पैमाइश थी। हमने सोचा बस चल कोई बात नहीं, हो उसका है कुछ गड़बड़ रहेगी हो। उसके बाद इस रोड का हो गया जी टेंडर। टेंडर होने के बाद में, अ, जब स-, अ, रोड की पैमाइश आई तो उसमें भी ज़मीन इसी साइड निकली और लगातार 5 बार इस रोड की पैमाइश हुई और ज़मीन इसी साइड को निकलती रही। हमने बीडीओ साहब को बोला जी ये जो ज़मीन है इसको आप छुटवाओगे जब छुटवा लियो, कम से कम हमारे पानी की निकासी कर दो। छोटे छोटे बच्चे ने काफ़ी परेशानी होती है, खेत में जाने वालों ने परेशानी होती है या रहने वालों को तो परेशानी है। ये देखिए घर ज़्यादा पुराने नहीं हैं, थोड़े टाइम पुराने घर हैं और देखो जर्जर हालत होगी, ऊपर तक तरेड़ आ रही है सारे घरों में। और गेट इनके गृह मंत्री HARYANA, गृह मंत्री HARYANA सरकार, ठीक है, 3/12/2020 ये इसकी पैमाइश है। 2017 में हमने इसकी पैमाइश कराई है। अच्छा जी, इसके बाद में ये देखिए 2017 की पानी निकासी है तो श्रीमान बीडीओ साहब, 2015 में माननीय मुख्यमंत्री जी, ये SARPANCH साहब का खुद एसडीएम साहब को ये ग्राम पंचायत RUKHI के SARPANCH ने खुद ज्ञापन दिया था कि मैं इस र-, रास्ते को बनाना चाहता हूँ, पानी की निकासी करना चाहता हूँ। एसडीएम साहब इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं ले रहे। इसके बावजूद भी हम कम से कम 5-10 बार उनको पर्सनली जाके मिल चुके हैं। एक ही बार बोलते, एक ही बात बोलते हैं कि एस, बीडीओ साहब से जाके मिलो। बीडीओ साहब इसमें बिल्कुल भी वो नहीं ले रहे इंटरेस्ट। ये देखिए एसडीएम साहब को हमारा लेटर, ये 2018 की CM विंडो, ये 2014 की दोबारा से फिर आ गई।
ये 2020 की काने वाले रोड के बारे में कार्यकारी अभियंता, ये दोबारा से पैमाइश, ये 2019 की पैमाइश, वो 2017 की थी, ये 2019 की है। ये वो रोड वालों की, ये CM विंडो की ग्रीवेंस मीटिंग की रिपोर्ट। हम कहीं नहीं रुके, हम लगातार चलते रहे और कहीं भी सुनवाई नहीं हुई बिल्कुल भी। ये मुख्यमंत्री साहब को लिखी हुई है हमारी। बार बार कोशिश करते रहे और आश्वासन देते रहे कि हम आएंगे, इसको छुटवाएंगे। ये तो खाली रास्ता है, चलो आगे तो मकान है, वो तो प्रोसेस है। एसडीएम साहब के कहने से हमने कोर्ट में केस भी डाल दिया और केस भी कम से कम छः महीने हो गए होंगे चलते हुए, छः महीने हो चुके हैं केस को चलते हुए। एक दो तारीख दी है, उसके बाद में कोई तारीख नहीं दी है। बीडीओ साहब इसको पर्सनली ले रहे हैं क्योंकि मैंने SARPANCH की आरटीआई लगा के और कुछ विकास कार्य के बारे में मांगा था जिसमें SARPANCH फंसा हुआ है। बीडीओ साहब उसका पूरा साथ दे रहे हैं। बीडीओ साहब ने मेरे को बोला था मैं पर्सनली लेके चलूँगा इस बात को, और उन्होंने यहाँ पे दिखा दिया कि उन्होंने इस चीज़ को पर्सनली ले लिया। बार बार मिलता हूँ, एक ही बात कहते हैं, अब हाँ करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, और जस्ट वो बोलने वाले हैं कि सस्पेंड, SARPANCH सस्पेंड हो रहा है। अगर सर, SARPANCH सस्पेंड हो रहा है तो गांव में काम कैसे चल रहे हैं? कम से कम चार छः जगह ऐसी हैं जहाँ पर गांव में वो काम चला रहा है। किसके बिना पर वो काम चला रहा है? ये सबसे मेन काम है और समस्या आप देख ही रहे हैं।
तो मेन दिक्कत कहाँ है आपकी? कौन बीच में क्या क्या मान है, किसने अड़चन लगा रखी, क्या है ये?
नहीं, अड़चन अभी तो प्रशासन की अड़चन है। ये जिनकी तरफ ज़मीन निकलती है, इन्होंने पीछे से एक किले की ज़मीन छोड़ दी है और ये आगे छोड़ने को तैयार हो रहे हैं। अभी वो घर वाली जो समस्या है वो तो कोर्ट में केस चल रहा है, वो अपने हिसाब से चलेगा, उससे हमारी कोई वो नहीं है। ठीक है, प्रशासन उसको जैसे लेके चल रहा है, हमने उससे कोई एतराज़ नहीं है। हमारी मेन समस्या है ये पानी की निकासी। जो बीडीओ साहब चाहें तो इसको कर सकते हैं, SARPANCH साहब भी इसको चाहें तो कर सकते हैं।
तो अब तो आपके हल्के में उपचुनाव भी है, अब सारे प्रशासनिक अधिकारी भी, राजनीतिक भी सभी आ रहे हैं, मंत्री संतरी।
नहीं नहीं, वो YOGESHWER दत्त भी आए हैं अभी पीछे 28 तारीख को मेरी माताजी का देहांत हो गया था और उनकी तेरहवीं के दिन यहाँ पे YOGESHWER दत्त जो यहाँ से चुनाव लड़ा था वो यहाँ पर आए थे। उनको दो बार इस समस्या को बता चुके हैं।
तो फिर क्या
पहले चुनाव लड़ा उस टाइम भी बताया था, अभी जब तेरहवीं पाए उस टाइम भी हमने बताया है। आके कहते हैं क्या समस्या है, अब उनको बार बार समस्या थोड़ा बताएंगे। कृष्णमूर्ति HOODA का जो लड़का है जीता HOODA, वो भी यहाँ पर आया है दो तीन बार। आते ही भूल जाते हैं, जब उनको वोट लेनी होती है तो ये समस्या दिखती है और जब उनका काम पूरा हो जाता है तो ये कोई आम समस्या है उनके लिए। तो बाकी हम एक बात ठोक के कह रहे हैं, इस गली के खासकर और इस गली के ऊपर जितने भी मान ले खेतों के रास्ता लगता है, ठीक है, कोई भी आदमी वोट नहीं देगा मौजूदा सरकार को।
लगभग कितने मकान हैं और कितने लोगों का रास्ता है ये खेतों में आगे जाने के लिए?
ये आ, मकान तो यही है जो आपको दिखाई दे रहे हैं और कम से कम यहाँ पे सौ एक सौ बीस ऐसे फार्मर हैं जिनके यहाँ पे खेत लगते हैं और ये दूसरे गांव का रास्ता है,
ये कहाँ जाता है?
ये कानी गांव को रास्ता जाता है। यहाँ आगे से डिस्ट्रिक्ट रोहतक की सीम शुरू हो जाती है और ये गांव कानी को कनेक्ट करता है। इसका टेंडर भी हो चुका है। इस रोड की आईडी है छः सात सात दो। दो बार इसका टेंडर बन चुका है। टेंडर में भी अड़चन डली हुई है। सरकार इस चीज़ को क्यों नहीं लेकर चल रही? जब एक आदमी मान ले उस टेंडर को नहीं करना चाहता तो उसको कैंसिल करके दोबारा से इसका टेंडर करे। और ये तो सरकारी चीज़ है, किसी की पर्सनल चीज़ नहीं है ये। सरकारी चीज़ पर जब कोई एक आम आदमी कब्जा करता है तो आ, सरकार का एक दायित्व बनता है कि उसको खाली करके आम जन को सुविधा दी जाए, पर सरकार इसके प्रति मतलब रिस्पॉन्सिबल है ही नहीं।
अब जैसे उपचुनाव में कोई आया है नेता वगैरह कोई और?
हाँ, वो कर बरोदा से कर्नल साहब आए थे जो अभी मान ले दावेदारी ठोक रहे हैं, और ये अजय भी आया है, ठीक है, दिग्विजय को भी बताया है, दुष्यंत के नॉलेज में भी हमने ये बात डाली है, और ये अपना क्या बोलते हैं YOGESHWER दत्त के भी डाली है, जित्ते के भी डाली है, सबकी नॉलेज में डाली है। यहाँ से
कह रहे थे आप KHATTAR साहब भी आए थे, KHATTAR साहब भी आए थे।
है जी। हाँ, KHATTAR साहब आए थे, स्पेशली उनको दिया था हमने लिख कर, लेटर लिख के दिया है हमने KHATTAR साहब को, ठीक है। और जाते जाते यही बोल के गए, YOGESHWER दत्त जी देखेंगे यहाँ पे, क्या देखेंगे, देखने को तो उनको दिखाई दे रहा है। और पर्सनली जो आदमी मान ले घर तक आता है उसको खड़ा होके घंटा आध घंटा हम समझाते हैं जी ये समस्या है, इस समस्या का समाधान करो, सभी लोग परेशान हैं। आपको बता दें ये घटना है दो हज़ार अट्ठारह की। यहाँ पर एक लेडीज जा रही थी और वो प्रेग्नेंट थी, वो फिसल गई और उसने अपना बच्चा भी खो दिया। अब इससे बड़ी और क्या समस्या हो सकती है?
और भी हादसे होते होंगे बाइक वगैरह
हाँ बिल्कुल, काफ़ी सारे हादसे होते हैं जी, बिल्कुल ठीक है। एक छोटा
यो तो इब पानी उतर गया या ढा पाट गई ना तो मोटरसाइकिल का
हाँ, यहाँ से आने जाने का कोई रास्ता नहीं है। हम सब अपने व्हीकल बेच चुके हैं, ट्रैक्टर है, गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, सब ने बेच दिया। क्यों? यहाँ पानी के अंदर से निकाल के ले जाना पड़ता है, और जब यहाँ से ले जाते हैं तो उनको जंग लगता है, जंग लगता है तो उनकी पूंजी टूटती है। सभी के पास है, यहाँ पे जितने भी मकान हैं सबके पास अपने फोर व्हीलर व्हीकल भी थे और टू व्हीलर भी थे। सब ने इस समस्या को देखते हुए सबको बेच दिया।
तो आने वाले उपचुनाव में क्या करोगे आप अगर ये समस्या आपके
समस्या रहेंगे तो हम तो चुनाव का विरोध कर रहे हैं, हम वोट नहीं देंगे।
जो काम करवाओगा इसने चुनाव तो पहले उसकी जाएंगे
जो इसको चुनाव से पहले जो करेगा।
बिल्कुल, पहले अगर ये काम होता है, जो भी आके इस काम को कराता है, ठीक है ना, हम उसका साथ देने को तैयार हैं, अन्यथा हम वोट नहीं देंगे।
और वो किसे की ला जवा।
और मौजूदा सरकार से तो हम टोटली ना खुश हैं, क्योंकि इससे भ्रष्ट सरकार हमने नहीं देखी। मैं पिछले डेढ़ पौने दो साल से प्रशासन के साथ गुत्थम गुत्था चल रहा हूँ। मेरे पास कम से कम भी इतनी मोटी फाइल है जहाँ पर प्रशासन फंसा हुआ है।
ठीक है, नीचे वाले अफसर को बड़े वाला अफसर फंसाता है, बड़े वाले को उससे ऊपर वाला अफसर बचाता है और उससे ऊपर वाला उसको बचाता है। सभी बचा के चल रहे हैं। मेरे पास ऑडियो भी हैं, वीडियो भी हैं, मेरे पास उनकी लिखतम भी है, सारी चीज़ है।
और इन सारे अफसरों को कौन बचाता है?
कहीं ना कहीं से तो इनको सपोर्ट मिलती होगी। राजनेता हैं जो इनके सिर पर हाथ रखते हैं। जब एक आदमी अ, मतलब स्पेसिफिक कह देता है कि हमारी सरकार में बहुत पहुंच है, तू कर ले जो कुछ करना है, तो उससे आगे और क्या हो सकता है? आम जनता तो पिसने में है और पिसण लग रही है। कहाँ जाएं हम, किसके पास लेके जाएं? आम जन की समस्या को तो प्रशासन ही मान ले सपोर्ट करता है, और प्रशासन जब मान ले भ्रष्ट हो जाएगा तो आम जन कहाँ जाएगा? कई बार इस रास्ते के ऊपर हमारा झगड़ा हो चुका है पर्सनली। ये सभी आदमी यहाँ पे जितने भी हैं, आप इनसे पूछ के देख लो।
आपस में मन मुटाव है इसके चक्कर में,
हाँ बिल्कुल, पड़ोसी के साथ में हमारा झगड़ा हो चुका है कई बार।
सिर्फ पानी की वजह से।
बिल्कुल, हम सब के संज्ञान में डाल चुके हैं।
और मच्छर, महामारी, बदबू।
बिल्कुल, काफ़ी बीमार तो तब तकरीबन सारे हैं।
जी शादी हो है जो शादी में सब आदमी मेहमान जी।
क्या समस्या बताओ ये?
अगर शादी होती है इब एक दो साल में आए साल एक दो एक दो शादी होती रहा है, गाड़ी नहीं आती इसमें तो इब तो ये पानी उतार रखा है ना, तो यो इतना पानी हो जाएगा राड़े का।
पूरा मुंह देखो
फिर उसका ना शादी में मेहमान सारे परेशान हो जाए है। फिर हमने ना वो उसकी जो ये लैट्रिन साफ करने वाली होती ना, उससे हमने ये पानी निकलवा निकलवा कर ना तीन चार बार, और फिर इसकी सफाई करवा कर ना हमने जब मेहमान आवा है।
हाँ, नहीं तो फिर बरसात होते पानी भरता है, बिना बरसात घरों का, घरों का पानी दिया हुआ है।
बरसात में नहीं, ये जो घर है इनका घर का पानी आता है जी। हाँ घरों का आता है ये पानी। और फिर न्यू न किसी के ये खेत मतलब वो अपने में कोई उतरन नहीं दे, एक आध बार न्यू कह दे भी तुम्हारा शादी है तो ले उतार ले हमारे खेता में, कौन अपनी फसल ने खराब करने लग गया। और फिर सब मेहमान आवेंगे, बटे वो आवेंगे, वो न्यू कहेंगे तुम अपने पानी का समाधान कर लो। सब उड़ा उनके उसमें पलोटा में गाड़ी खड़ी कर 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 है और जब आगा आवा है पैदल।
कितने दिन तक समस्या है?
समस्या इन दस साल हो गए जी।
तो फिर इसकी शिकायत नहीं करी किसी को,
ये शिकायत बताने लग रहा है, शुरू दिन तक करते आ रहे हैं शिकायत, कुछ भी सुनाई नहीं जी, कुछ भी।
लेकिन कोई सुनाई नहीं। तो फिर तो ELECTION आ रहा है, उपचुनाव आ रहा है, तो इसमें
वो उसका आया था यो इसका कृष्ण HOODA का हमने वो जीता आया, हमने उससे ही भी दिखाया, देखो आड़े का मैं कहा ये गाड़ी इनकी इससे का अंदर तो आने दो जब ना मालूम होगा कि भाई ये इसके अंदर तो गाड़ी आई है। फिर हमने YOGESHWER दत्त बुलवाया, हमने उस ते माला भी गाली, फिर उस ही हमने ये दिखाया भी, बोला ठीक है मैं के बढ़ जाऊंगा और मैं बनवा दूंगा। फिर वो उस टाइम तो फिर हार गए, ये फिर ये चुनाव आ रहा है।
पहले बार भी कहा था,
हाँ पहली बार ये जो इब ELECTION हुआ था जब वो उठा था, हाँ जब कहा था हमने माला भी गाली हमने यहाँ पर उसको इनवाइट कर यार, फिर वो करे यार, फिर आड़े का दिखाया।
और जब भी कहा था, जब भी कोई सुनाई नहीं, जलपान का भी अच्छा, फिर भी कोई सुनाई नहीं हुई।
हाँ नहीं हुई कुछ भी।
और अब आया था दोबारा तो अब क्या कह रहा है?
ये दोबारा आया था, ये नहीं बोला ये मेरी काकी गुजर गई थी, उसके बाद आया था उसके तेरह तेरह मी पर, फिर नहीं बोला भी ठीक है मैं बनता ही बनवा दूंगा, बनता है तो बनवा दे, बनता है तो फिर वो गोत भी कोई नहीं बूझते मारा।
दोबारा तो ऑफिस में बुला रहा है, मौजूदा सरकार है उनकी, बनवाने को तो अब भी बनवा सकते हैं।
पहले बना पहले और भी तो हल्के में काम कराने लग रहे थे, ये कौन
पहले बनवाओ, वोट मांगा है जब तो बाजे आवा से और फिर बाद में कोई नहीं आनता।
बिल्कुल बिल्कुल मौजूदा सरकार है,
लड़के हैं परेशान इतने हो रहे, छोटे छोटे बालक स्कूलों में जावे हैं।
हम्म, इधर मुरा को हाँ।
और ये तो है ना जी, ये यहाँ का यहाँ तो हमने गाड़ी ले लिया का, अपने ट्रैक्टर ले लिया का ना, बाहर से रोडे ले लिया का ना भट्टों पर, और वो हमने यो रास्ता अपना आप बना रखा है।
खुद आने जाने का रास्ता बना रखा है अपने ट्रैक्टरों से,
यो तो
ताकि थोड़ा बहुत आने जाने ना, बिल्कुल भी नहीं जी।
यहाँ तो कोई रास्ता नहीं, पैदल था सब।
यहाँ तक लगा हुआ था पानी, ये दीवार तक पानी लगा हुआ था।
बिल्कुल भी नहीं जितने
तो मतलब क्या चाह रहे हो आप?
हम जी मारा यो नाला कट जावे और या गली पक्की बन जावे, हमने सीमेंटेड नहीं चाहिए, हमने ईटा की गली बन जावे और यो नाला निकल जावे, पानी की निकासी हो जाओगी, फिर अपने आप हो जाओगा।
ये बन गया हमारा रास्ता साफ।
फिर
और ये नई समस्या सुनते तो फिर क्या करोगे?
फिर क्या करेंगे हम तो कुछ किसी ने वोट कौन देवा जी ना SARPanch ना देवा ना मेंबर किसी ने और ना मेंबर की होगी SARPanch की वो भी नहीं देवा।
सरकार का विरोध कर रहे हैं, सरकार का विरोध कर रहे हैं और आगे तक कोशिश जारी रखेंगे।
SARPanch पहले बनया ना आते उसने पहले नहीं बोला हाँ आंटी जी आंटी जी थारी गाल ना बनवाऊंगा पहले मैं आंटी जी। जब वो SARPanch बन कर ना फिर उस SARPanch ने भी नहीं हाथ ला दिया, बल्कि गली को पाड़ कर ना सारी ना और घेर गया था, हमने अपने आप गली बनाई फिर दोबारा तो।
सरकार को देखना चाह रहे हो, किस तरह का माहौल क्या चाह रहे हो आप?
देखो जी, सरकार के साथ तो हमें BJP के साथ ही जुड़ना चाह रहे थे, क्यों सरकार ऊपर भी नहीं की है और नीचे भी नहीं की है, तो इसलिए ना ये हमारा काम तो करते नहीं, इनके प्रति न्यू रोष हो रहा है भाई, काम नहीं कर रहे तो इनको वोट भी नहीं देते हम इस प्रकार से। बस मन में ये बारी है भाई का आगे ना इनको दुत-, दुत्कार देंगे, वोट नहीं देंगे। BJP वालों से तो न्यू खिलाफत में चल रहे हैं, क्यों नौ दस साल की समस्या ने हल नहीं कर रहे, छोटे से बड़े अधिकारी तक जा चुके हैं, शिकायत लेके पहुँच चुके हैं, लिखतम में ले लिया है, तो कुछ सुनवाई नहीं हो रही है। ये कहानी है जी खास।
तो फिर आगे किसकी तरफ माहौल रुझान लगता
हम तो जी किसी का भी नहीं दें वोट, बिल्कुल सबको नाटेंगे।
ये समस्या HOODA साहब की सरकार में भी थी।
CONGRESS काल पहले जब की समस्या है उनको भी बोला था, उन्हें भी कोई समाधान नहीं निकाला। ये जो भी आएगा ना उसने कहते हैं बाहर का रास्ता देखो भाई, आड़ा वोट नहीं है तुम्हारी।
और सबसे बड़ी बात है, मैं इसमें है ना एक पॉइंट को जोड़ना चाहूँगा। सबसे बड़ी बात है कि मौजूदा SARPANCH ने ये गली बनाई और इसमें नाली नहीं छोड़ी, उसके बावजूद भी, अ, ब्लॉक से इस गली को पास कर दिया गया। और कहीं से भी आप उठाइए, अभी पीछे आप, अ, सिरसा स-, अ, ये सॉरी, अ, अपना, हम्म, रणदीप नहीं, स-, अ, अजय चौटाला ने,
है? हम्म, रणजीत चौटाला ने, अजय चौटाला।
अजय चौटाला ने या रणजीत चौटाला ने उस SARPANCH को सस्पेंड कराया है जिसने दोनों साइड नाली ना बना रखी थी और उस गली को पास करा रखा था। अब इसका क्या करा जाए?
ये वहाँ से लगकर यहाँ तक जो गली बनाई थी, गली बना दी, पर दोनों तरफ ने पानी की निकासी का कोई समाधान नहीं करा। बीडीओ साहब को हमने बोला तो बीडीओ साहब ने एक छोटा सा उदाहरण दिया कि ये काम तो हो गया, कैसे हो गया, ये तो संज्ञान में लेने की बात है, और ऐसा तो वो करवाते होंगे। फिर जब ये हो गया तो आगे भी उनकी मंशा यही होती होगी, वो करवाते होंगे, सपोर्ट करते जब भी तो ये काम होते हैं। और बार बार कहने से मतलब इस बात को वो पंच मानते हैं कि मैं उनको पंच करके आता हूँ। आज एक्चुअली ये पंच नहीं है, क्योंकि एक प्रशासनिक अधिकारी जब एक तरफ का सपोर्ट करना करने लग जाता है तो मेरे हिसाब से उसको उस कुर्सी पर रहने का कोई हक नहीं होता।
ये तो समस्या का दर्द है, पंच थोड़ी है।
बिल्कुल ये समस्या है जी, बिल्कुल। रात को हमारे रिश्तेदार आने बंद हो गए, दिन में भी आने बंद हो गए, क्या करें? सब अच्छी वेल
पानी में जाना पड़े, दूर रही अगर इससे
और के पानी में जाना पड़े।
अभी मेरी माता जी का देहांत होया, हमने पता है यहाँ से उसकी शव यात्रा को कैसे लेके निकले हैं। दुख तो सभी को होता है, ठीक है। सरकार तो ऊपर बैठी है, अच्छे अच्छे मतलब उनको बैठने को मिलता है, चलने को मिलता है, बोलने को मिलता है। हमने तो देखना ना, ग्राउंड पर तो हम बैठे हैं, हमारी वोट लेके ही वो जीतते हैं और हमारे ऊपर बैठ के ही वो राज करते हैं। अब दुख तो आएगा इस बात का।